हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके आपके channel target with AJAY SIR में। महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं ज्योग्राफी से। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दें और अपना खुद का आकलन करें कि कितने प्रश्न आपको आते हैं और क्या-क्या आप भूल रहे थे जो हमने रिवीजन करवा दिया। ठीक है, फटाफट आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, सारे प्रश्नों का आंसर दीजिए। आपको 30 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा एक प्रश्न में, 30 सेकेंड का टाइम होगा आपके पास। 30 सेकेंड में आपको आंसर करना होगा, फिर हम उसका आंसर बता के, डिटेल बता के आगे बढ़ जाएँगे। और पहले हम नाम लेते थे, अब यहाँ पे किसी भी आंसर का नाम नहीं लिया जाएगा। ठीक है, हम फटाफट करवाएँगे क्वेश्चन को ताकि आपका समय बचे और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत हो जाए। ठीक है, चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। चैनल को एक बार लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों में। पहला क्वेश्चन है, महाविस्फोट सिद्धांत संबंधित है। महाविस्फोट सिद्धांत किससे संबंधित है? ऑप्शन ए महाद्वीपीय विस्थापन से, ऑप्शन बी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से, ऑप्शन सी हिमालय की उत्पत्ति से, ऑप्शन डी ज्वालामुखियों के विस्फोट से। आंसर कीजिए, आपके पास है 25 से 30 सेकंड का टाइम। फटाफट कीजिए आप राइट आंसर। महाविस्फोट सिद्धांत संबंधित है ऑप्शन ए महाद्वीपीय विस्थापन से, ऑप्शन बी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से, ऑप्शन सी हिमालय की उत्पत्ति से, ऑप्शन डी ज्वालामुखियों के विस्फोट से। फटाफट कर दें आप लोग आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से। ब्रह्मांड की उत्पत्ति से महाविस्फोट सिद्धांत यानी बिग बैंग थ्योरी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से तथा आकाश गंगा तथा सौर मंडल की उपस्थिति से सब उत्पत्ति से संबंधित है। ब्रह्मांड की उत्पत्ति आकाश गंगा तथा सौर मंडल की उत्पत्ति से संबंधित है। और इस सिद्धांत का प्रतिपादन जॉर्ज लेमेंतेयर, जॉर्ज लेमेंतेयर ने 1927 में किया था। जॉर्ज लेमेंतेयर ने 1927 में किया था इस सिद्धांत का प्रतिपादन। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। सभी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं, फटाफट आप लोग आंसर करिए। आपके पास टाइम बहुत कम है, एग्जाम में आपको 50 से 55 सेकंड का टाइम मिलता है, हम आपको यहाँ से 30 सेकंड का टाइम दे रहे हैं। ठीक है, चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे सारे के सारे।
पृथ्वी की परिक्रमण धुरी झुकी है। पृथ्वी की परिक्रमण धुरी झुकी है। ऑप्शन ए 24.5 डिग्री पर, ऑप्शन बी 23.5 डिग्री पर, ऑप्शन सी 3 डिग्री पर, ऑप्शन डी है 28 डिग्री पर। आंसर करें आप लोग। पृथ्वी जिस धुरी पर परिक्रमा करती है वह कितना झुका हुआ है? ठीक है, वह धुरी कितनी झुकी हुई है? फटाफट करें इसका राइट आंसर। ऑप्शन ए 24.5 डिग्री पर, ऑप्शन बी 23.5 डिग्री पर, ऑप्शन सी है 3 डिग्री पर, ऑप्शन डी 28 डिग्री पर। आंसर कर दें आप लोग। फिर चलेंगे तीसरे प्रश्न की ओर। आपका समय नुकसान ना हो इसलिए हमने नाम लेना छोड़ दिया है आप लोगों का। ठीक है, फटाफट इसका आंसर करें और आपका समय समाप्त होता है अब। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन, इसका आंसर है ऑप्शन बी साढ़े तेईस डिग्री पर। ठीक है, पृथ्वी की परिक्रमण धुरी सदा दीर्घवृत्तीय धुरी से साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी होती है, यानी 23.5 डिग्री पर झुकी हुई है। ठीक है, इस झुके हुए अक्ष के सहारे पृथ्वी अपनी धुरी पर लगभग 1000 मील प्रति घंटे की गति से चक्कर लगाती है। 1000 मील प्रति घंटे की गति से ये चक्कर लगाती है अपने झुके हुए अक्ष पर। ठीक है, और 24 घंटे में यह एक चक्कर पूरा करती है। ठीक है, 24 घंटे में यह एक चक्कर पूरा करती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। फटाफट आप लोग आंसर करते रहें। आकाशगंगा मिल्की वे वर्गीकृत की गई है। आकाशगंगा यानी मिल्की वे वर्गीकृत की गई है ऑप्शन ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन बी विद्युत गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन सी अनियमित गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन डी गोलाकार गैलेक्सी के रूप में। फटाफट करते हैं इसका राइट आंसर। आपके पास 30 सेकंड का टाइम है। फिर हम बताएँगे इसका आंसर और चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। फटाफट करें इसका राइट आंसर। आकाशगंगा वर्गीकृत की गई है ऑप्शन ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन बी विद्युत गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन सी अनियमित गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन डी गोलाकार गैलेक्सी के रूप में। फटाफट करें इसका राइट आंसर और आपका समय समाप्त होता है अब। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में, सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में। ठीक है, गैलेक्सी अनेक प्रकार के होते हैं, गैलेक्सी अनेक प्रकार की है, जैसे अंडाकार, सर्पिलाकार और अनियमित आकार इत्यादि का। लेकिन वर्ष 2005 में, वर्ष 2005 में स्पीटर, स्पीटर स्पेस टेलीस्कोप ने टेलीस्कोप ने आकाशगंगा के आकार के बारे में एक साक्ष्य प्रस्तुत किया और उस साक्ष्य में इसने सर आकाशगंगा का आकार सर्पिलाकार बताया। ठीक है 2005 में स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप ने एक साक्ष्य प्रस्तुत किया और उस साक्ष्य में इसने आकाशगंगा के आकार को सर्पिलाकार बताया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, फटाफट आप लोग लाइव आ जाएं। हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखते हैं कितने लोग सही आंसर करते हैं। ऑप्शन ए 2.5 करोड़ वर्ष, ऑप्शन बी 10 करोड़ वर्ष, ऑप्शन सी 23 करोड़ वर्ष, ऑप्शन डी है 50 करोड़ वर्ष। फटाफट करें आप लोग राइट आंसर। हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। ऑप्शन ए 2.5 करोड़ वर्ष, ऑप्शन बी 10 करोड़ वर्ष, ऑप्शन सी 23 करोड़ वर्ष, ऑप्शन डी है 50 करोड़ वर्ष। फटाफट करें इसका राइट आंसर। ये काफी बार पूछा गया प्रश्न है, आंसर कर दें आप लोग। फिर चलते हैं अगले प्रश्न की ओर और आपका समय सीमा समाप्त होता है अब, और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 23 करोड़ वर्ष। ठीक है, गैलेक्टिक केंद्र से लगभग तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी यानी पैंतालीस, पैंतालीस हजार मील प्रति घंटा, ठीक है, पैंतालीस हजार मील प्रति घंटा के गति से सूर्य परिक्रमा करता है और यह तीस करोड़ वर्ष में, तीस करोड़ वर्ष में एक अपना चक्कर पूरा करता है, एक परिक्रमा पूरा करता है। आकाशगंगा का याद रखिएगा, पैंतालीस हजार, सॉरी, चार लाख पचास हजार, चार लाख पचास हजार, चार लाख पचास हजार, चार लाख पचास हजार मील प्रति घंटा की गति से सूर्य चक्कर लगाता है और यह एक चक्कर आकाशगंगा का 23 करोड़ वर्ष में पूरा करता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे, आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में इसे तुरंत करें शेयर ताकि वो भी जुड़ सकें आपके इस टेस्ट में। फिर चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तारे का रंग सूचक है, तारे का रंग किस चीज का सूचक? ऑप्शन ए सूर्य से दूरी का, ऑप्शन बी उसकी ज्योति का, ऑप्शन सी उसकी पृथ्वी से दूरी का, ऑप्शन डी उसके ताप का। फटाफट करें इसका राइट आंसर।
तारे का रंग सूचक है ऑप्शन ए सूर्य से दूरी का, ऑप्शन बी उसकी ज्योति का, ऑप्शन सी उसकी पृथ्वी से दूरी का, ऑप्शन डी उसके ताप का। आंसर कर दें आप लोग और प्लीज वीडियो को लाइक कर दें। और प्रतिदिन एक बजे टेस्ट होता है पॉलिटी का, सॉरी ज्योग्राफी का, पॉलिटी खत्म हो चुका है। सात बजे हिस्ट्री का, ग्यारह बजे आपका पेडोलॉजी चल रहा है जिसमें साइंस के क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। फटाफट कर लिया। और current affairs per day, current affairs per day आपको मिल जाएगा, प्लीज विजिट करें और करंट अफेयर्स का लाभ उठाएं। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उसके ताप का। ठीक है, तारों का रंग उनके ताप का सूचक होता है, यानी ताप घटने बढ़ने से उनके कलर में अंतर आते हैं। यानी कोई भी जितने भी तारे हैं उनके अलग-अलग कर हैं, कलर है और कलर का मतलब हुआ कि उनके ताप में अंतर है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। श्याम विवर होता है, बहुत ही यूपी पीसीएस 2019 में अभी पूछा गया है, सबको पता होना चाहिए। श्याम विवर होता है ऑप्शन ए हवाई जहाज की उड़ान का अभिलेखक, ऑप्शन बी सूर्य पर एक धब्बा, ऑप्शन सी अंटार्कटिका की एक जगह, ऑप्शन डी सिमट गया तारा। फटाफट करें इसका राइट आंसर। श्याम विवर होता है ऑप्शन ए हवाई जहाज की उड़ान का अभिलेखक, ऑप्शन बी सूर्य पर एक धब्बा, ऑप्शन सी अंटार्कटिका की एक जगह, ऑप्शन डी सिमट गया तारा। फटाफट करें इसका राइट आंसर। श्याम विवर क्या होता है? फटाफट करते हैं इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सिमट गया तारा। श्याम बीवर का मतलब है सिमट गया तारा। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज वीडियो के अंत तक बने रहें, बीच में छोड़ के न जाएं, क्योंकि हमारा मेहनत तभी साकार होगा जब आप हमारे वीडियो पे बने रहेंगे हमेशा। ठीक है, और प्लीज अगर कुछ काम हो तो बीच में आप कर लें, पर वीडियो छोड़ के न जाएं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था ऑप्शन ए सीवी रमन ने, ऑप्शन बी एच जे भाभा ने, ऑप्शन सी एस चंद्रशेखर ने, ऑप्शन डी हरगोविंद खुराना ने। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किसने किया था? सीवी रमन ने, एच जे भाभा ने, ऑप्शन सी एस चंद्रशेखर ने, ऑप्शन डी हरगोविंद खुराना ने। फटाफट करें इसका राइट आंसर, महत्वपूर्ण प्रश्न है।
और आपका समय समाप्त होता है अब। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, सीवी रमन ने कृष्ण सिद्धांत या ब्लैक होल सिद्धांत का, ब्लैक होल थ्योरी का प्रतिपादित या प्रतिपादन किया था सीवी रमन ने। ठीक है, ब्लैक होल थ्योरी का प्रतिपादन सीवी रमन द्वारा किया गया था। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, कथन ए, कृष्ण छिद्र यानी ब्लैक होल एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व है जिसे दूरबीन से देखा नहीं जा सकता। कथन ए है, कृष्ण छिद्र एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व है जिसे दूरबीन से देखा नहीं जा सकता। कारण है कृष्ण छिद्र पर गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि यह प्रकाश को भी बच निकलने नहीं देता। ठीक है, कृष्ण छिद्र पर गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि यह प्रकाश को भी बच नि-, निकलने नहीं देता, उसे भी निगल जाता है। उपयुक्त वक्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? फटाफट करें इसका राइट आंसर। ए तथा आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन बी ए आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। ऑप्शन सी ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन डी ए गलत है परंतु आर सही है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये तो काफी बार पूछा गया है। लग रहा है कि यूपी, यूपी पीसीएस के पैटर्न में ये शामिल है, ये हर तीसरे चौथे वर्ष पूछा जा रहा है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और अब आपका समय होता है समाप्त। Option A is the right, option A is the right, बिल्कुल ए सही है, क्योंकि कृष्ण छिद्र एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व है जिसे दूरबीन से देखा नहीं जा सकता। ठीक है, कृष्ण छिद्र को दूरबीन से प्रत्यक्षतः देख पाना संभव नहीं है क्योंकि अत्यधिक उच्च घनत्व होने के कारण इसका प्रबल गुरुत्वीय क्षेत्र किसी भी प्रकार के विकिरण यहाँ से यहाँ तक कि प्रकाश किरणों को भी निकलने नहीं देता। किसी भी प्रकार के विकिरण यहाँ तक कि प्रकाश की किरणों को भी यह निकल लेता, निगल लेता है, उसे भी निकलने नहीं देता। ठीक है, और दूसरा है इसका स्टेटमेंट कि अंतरिक्ष दूरबीनों द्वारा ब्लैक होल की उपस्थिति का पता उसके आसपास के पिंडों, तारों या गैसों के व्यवहार से लगाया जाता है, दूरबीन से भी इसे देखा नहीं जा सकता। ठीक है, इतना प्रबल होता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आप लोग अपना आंसर मिला लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफी बार ये पूछा जा चुका है। इसको डायरेक्ट पता नहीं लगाया जा सकता कृष्ण छिद्र को, ब्लैक होल को, इसके आसपास के तारों, पिंडों और आदि चीजों से इसके बारे में पता लगाया जा सकता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सुपरनोवा है, सुपरनोवा है। ऑप्शन ए एक ग्रहिका, ऑप्शन बी एक ब्लैक होल, ऑप्शन सी एक पुछल तारा, ऑप्शन डी एक मृत प्राय तारा। सुपरनोवा है, एक ग्रहिका, ऑप्शन बी एक ब्लैक होल, ऑप्शन सी एक पुच्छल तारा, ऑप्शन डी एक मृत प्राय तारा। फटाफट करें इसका राइट आंसर। आपका समय स्टार्ट है, फटाफट करें इसका राइट आंसर। सुपरनोवा है एक ग्रहिका, एक ब्लैक होल, एक पुच्छल तारा या फिर ऑप्शन डी एक मृत प्राय तारा। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी एक मृत प्राय तारा। ठीक है, सुपरनोवा विस्फोट के पश्चात तारा के मृत्यु की दशा को प्राप्त करता है, यानी तारों की मृत्यु हो जाती है। अतः सुपरनोवा को मृत प्राय तारे की विस्फोटी अवस्था कहते हैं। ठीक है, यानी यह एक मृत प्राय तारा होता है। सुपरनोवा के बाद तारे की मृत्यु हो जाती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? हमारे अंतरिक्ष में तारामंडल की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए सतासी, ऑप्शन बी अट्ठासी, ऑप्शन सी नवासी, ऑप्शन डी नब्बे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफी बार ये भी पूछा गया है बिहार पीसीएस में, यूपी पीसीएस में। हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? ऑप्शन ए सतासी, ऑप्शन बी अट्ठासी, ऑप्शन सी नवासी या फिर ऑप्शन डी नब्बे। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और आपका समय सीमा समाप्त होता है अब, और इसका राइट आंसर है option B. Option B is the right. ठीक है, International Astronomical Union I A U, International Astronomical Union के अनुसार आकाश में कुल अट्ठासी तारामंडल हैं। आकाश में कुल अट्ठासी तारामंडल हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। और अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष नहीं पाया जाता? निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता? Option A pulsar, option B brittle star, option C black hole, option D quasar. फटाफट करें इसका राइट आंसर। फटाफट करें इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता?
बहुत इजी प्रश्न है, फटाफट आंसर कर दें। Option A pulsar, option B brittle star, option C black hole, option D quasar. और इसका राइट आंसर है option B brittle star. Brittle star अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता, ठीक है। पल्सर, क्वासर और ब्लैक होल, पल्सर, क्वासर और ब्लैक होल अंतरिक्ष में पाए जाते हैं, जबकि ब्रिटल स्टार का संबंध एनिमेलिया जगत, एनिमेलिया जगत के इकानोडर्मेटा, इकानोडर्मेटा संघ और ओफिराराइड वर्ग से है, जो समुद्री जीव हैं, ठीक है। इसका संबंध है इकानोडर्मेटा, समुद्री जीव हैं ये, इकाडर्मोटा एवं ओफीरा, ओफिरा डिया, ओफिरा डिया, ये दोनों समुद्री जीव हैं, इनसे संबंधित है, जिन्हें सी स्टार के नाम से भी जानते हैं, सी स्टार के नाम से इन्हें जानते हैं। और ये दोनों ही समुद्री सतह पर रेंग कर चलते हैं, ये दोनों समुद्री सतह पर रेंग कर चलते हैं, ठीक है। और ये मछली के समान होते हैं, ठीक है, ये मछली के समान होते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ब्रिटल स्टार क्या है? इकानोडर्मेटा और ओफिरा डिया, ओफेराडिया, ये दो प्रकार, दो जीव हैं, समुद्री जीव हैं जो समुद्र में रेंग के चलते हैं और मछली के समान होते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है। एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है। ऑप्शन ए आकाशगंगा, ऑप्शन बी नक्षत्र, option C Andromeda, option D सौर मंडल। फटाफट करें इसका राइट आंसर। 30 सेकंड का टाइम आपके पास था, जिसमें से 10 सेकंड निकल गया, क्योंकि हम प्रश्न को पढ़ रहे हैं दो बार, ठीक है, जिसमें 15 से 20 सेकंड का टाइम चला जा रहा है, ठीक है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है। ऑप्शन ए आकाशगंगा, ऑप्शन बी नक्षत्र, option C Andromeda, option D सौर मंडल। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नक्षत्र, ठीक है। खगोल शास्त्र में आकाश में दिखने वाले कुछ लगभग बराबर चमकीले तारों का समूह जो हमें एक निश्चित आकृति में प्रतीत होता है, तारामंडल या नक्षत्र कहलाता है। तारामंडल या नक्षत्र कहलाता है। एक समान चमकीले होते हैं और ये समूह में दिखते हैं, जाल की तरह दिखते हैं, इन्हें नक्षत्र कहते हैं, ठीक है, या तारामंडल भी कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। पृथ्वी और सूर्य के बीचों बीच स्थित अंतरिक्ष यान में बैठे व्यक्ति को दिखाई पड़ेगा कि आकाश स्याह काला है, ब्लैक है। ऑप्शन दो, तारे टिमटिमाते नहीं हैं। ऑप्शन थ्री, अंतरिक्ष यान के बाहर का ताप पृथ्वी तल के ताप से कहीं अधिक है। इन कथनों में से कौन सही है? ऑप्शन ए केवल तीन सही, ऑप्शन बी एक और दो सही है, ऑप्शन सी एक और तीन सही है, ऑप्शन डी एक दो और तीन सही है। फटाफट करें इसका राइट आंसर। दोबारा पढ़ते हैं क्वेश्चन। पृथ्वी और सूर्य के बीचों बीच स्थित अंतरिक्ष यान में बैठे व्यक्ति को दिखाई पड़ेगा आकाश स्याह काला है, दो तारे टिमटिमाते नहीं हैं, तीसरा अंतरिक्ष यान के बाहर का ताप पृथ्वी तल के ताप से कहीं अधिक है। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट राइट आंसर करें। और इसका राइट आंसर है option B. Option B is the right. एक और दो सही है, क्योंकि अंतरिक्ष में बैठे व्यक्ति को आकाश का रंग स्याह काला, गाढ़ा काला दिखाई देता है, स्याह काला दिखाई देता है। ठीक है, बरसात के समय में जो काला काले बादल दिखते हैं वैसे दिखाई देता है अंतरिक्ष में बैठे व्यक्ति को आसमान। ठीक है, और दूसरा तारे टिमटिमाते नहीं है, तारे वहां पे स्थिर हो जाते हैं, वहां से आपको टिमटिमाते दिखाई नहीं देते हैं। ठीक है, और तीसरा जो सेंटेंस है, अंतरिक्ष यान के बाहर का ताप पृथ्वी तल के ताप से कहीं अधिक है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि पृथ्वी के तापमान से अंतरिक्ष का तापमान काफी कम होता है। वहां पे माइनस दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस, माइनस दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस तापमान होता है, जो पृथ्वी के तापमान से काफी कम है, पृथ्वी के तापमान से काफी कम है। ठीक है, यहाँ पे 30 के आसपास टेम्परेचर रहता है जो बदलते रहता है, जबकि वहां पे 270 डिग्री माइनस में रहता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था ये, सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने सर्वप्रथम यह स्थापित किया कि सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं? किसने सर्वप्रथम यह स्थापित किया कि सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं? Option A J Kepler, option sorry option A Nicolaus Copernicus, option B J Kepler, option C Galileo, option D D Immanuel Kant. फटाफट करें इसका राइट आंसर। किसने सर्वप्रथम यह स्थापित किया कि सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं? Option A Nicolaus Copernicus, option B J Kepler, option C C Galileo, option D D Immanuel Kant. फटाफट कर दें इसका राइट आंसर, महत्वपूर्ण प्रश्न है।
और इसका राइट आंसर है option A, option A is the right, Nicolaus Copernicus. ठीक है, सर्वप्रथम निकोलस कापरनिकस ने यह स्थापित किया कि पृथ्वी सहित सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ठीक है, सबसे पहले निकोलस कापरनिकस ने निकस ने यह बताया था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सूर्य तथा पृथ्वी के मध्य ग्रह स्थित हैं। सूर्य और पृथ्वी के मध्य कौन से दो ग्रह स्थित हैं? बहुत ही आसान प्रश्न है, सबका राइट आंसर आना चाहिए। ऑप्शन ए मंगल एवं बुध, ऑप्शन बी मंगल एवं शुक्र, ऑप्शन सी बुध एवं शुक्र, ऑप्शन डी पृथ्वी एवं शनि। फटाफट करें इसका राइट आंसर। सूर्य तथा पृथ्वी के मध्य ग्रह हैं। ऑप्शन ए मंगल एवं बुध, ऑप्शन बी मंगल एवं शुक्र, ऑप्शन सी बुध एवं शुक्र, ऑप्शन डी बृहस्पति एवं शनि। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, option C is the right, Budh एवं शुक्र। ये रहा आपका सूर्य, ठीक है, ये रहा आपका सूर्य और ये रही आपकी पृथ्वी, ये रहा आपका सूर्य और ये रही आपकी पृथ्वी। ठीक है, और इससे हम नीचे जब आएंगे तो सबसे कम दूरी पर लगभग संतावन सेवन मिलियन किमी दूरी पर स्थित है बुध। ठीक है, 57 मिलियन दूरी पर स्थित है बुध। उससे थोड़ा सा नीचे आने पर 108, 108 मिलियन किमी पर स्थित है आपका शुक्र। 108 किमी मिलियन पे स्थित है आपका शुक्र। और उससे नीचे आने पर अपनी पृथ्वी है जो एक सौ उनचास, वन फोर्टी नाइन मिलियन किमी पर है। ठीक है, तो 149 किमी और सूर्य के बीच में दो ग्रह आते हैं, बुध और शुक्र। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है अगला वाला भी। ग्रहों के बारे में निम्न में क्या सत्य है? ग्रहों के बारे में निम्न में क्या सत्य है? ऑप्शन ए, ये प्रकाशहीन होते हैं किंतु चमकते नहीं हैं। ऑप्शन बी, ये अप्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं। ऑप्शन सी, ये प्रकाशवान होते हैं किंतु चमकते नहीं। ऑप्शन डी, ये प्रकाशवान भी हैं और चमकते भी हैं। फटाफट करें इसका राइट आंसर, देखते हैं कितने लोग सही आंसर देते हैं। अनुराग जी फटाफट कर दीजिए राइट आंसर। काफी लोगों ने सही आंसर किया है, काफी लोगों ने पिछले वाले प्रश्न का सही आंसर किया है।
और आप लोग हर रोज की तरह आज भी बने, बहुत बहुत thank you, आप लोग हमेशा आते हैं। आज काफ़ी लोगों के सही आंसर सही आ रहे हैं, काफ़ी लोगों के आंसर सही आ रहे हैं, सबने पढ़ा हुआ है ज्योग्राफी, मेहनत हो रही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अद्भुत। फटाफट करें राइट आंसर। और सिक्सटीन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, यह अप्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं। ठीक है, ग्रहों का अपना प्रकाश नहीं होता है, यह लेते हैं सूर्य से एनर्जी, सूर्य से प्रकाश लेते हैं, सूर्य से लेते हैं प्रकाश और ये चमकते हैं। ठीक है, अप्रकाशमान होते हुए इनके पास अपनी लाइट प्रकाश नहीं होती है, लेकिन यह सूर्य से प्रकाश लेके चमकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, बहुत ही आसान प्रश्न है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है ऑप्शन ए आयनन द्वारा, ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन द्वारा, ऑप्शन सी नाभिकीय विखंडन द्वारा, ऑप्शन डी ऑक्सीकरण द्वारा। फटाफट करें इसका राइट आंसर। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है ऑप्शन ए आयनन द्वारा, ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन द्वारा, ऑप्शन सी नाभिकीय विखंडन द्वारा, ऑप्शन डी ऑक्सीकरण द्वारा। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और आपका समय सीमा समाप्त होता है अब, और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन द्वारा। ठीक है, तारों से मुक्त होने वाली ऊर्जा, उष्मा और प्रकाश का कारण नाभिकीय संलयन होता है। तारों से जो ऊर्जा, उष्मा और प्रकाश मुक्त होती है वह नाभिकीय संलयन होता है। ठीक है, तारों में एक से 1.5, एक से डेढ़ करोड़ डिग्री सेल्सियस तापमान पर, तारों के एक से डेढ़ करोड़ सेल्सियस तापमान पर हाइड्रोजन के परमाणु आपस में संलयित होकर हीलियम में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, एक से डेढ़ करोड़ सेल्सियस पर हाइड्रोजन के परमाणु आपस में संलयित होकर हीलियम में परिवर्तित हो जाते हैं, जो ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज लाइव बने रहे हमेशा वीडियो के अंत तक, बीच में छोड़ के न जाएं। ठीक है, और हमने नाम लेना भी छोड़ दिया है ताकि आपका समय बर्बाद ना हो। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सूर्य से पृथ्वी की दूरी है, सूर्य से पृथ्वी की दूरी है ऑप्शन ए एक सौ सात, one point zero one zero seven point seven million किमी, option B one four two point seven million किमी, option C one four six point six million किमी, option D one four nine point six million किमी। फटाफट करें इसका राइट आंसर। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है?
बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, एक सौ उनचास पॉइंट छह मिलियन किमी। ठीक है, खगोलीय इकाई लंबाई मापने की इकाई है, खगोलीय इकाई या एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट लंबाई मापने की इकाई है जिससे पृथ्वी या पृथ्वी से सूर्य की दूरी को मापा जाता है। एक ग्रह से दूसरे ग्रह की दूरी को मापा जाता है खगोलीय इकाई से। और इसके अनुसार सूर्य एवं पृथ्वी की औसत दूरी one point one four nine point six million किमी है। ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के हिसाब से एक सौ उनचास पॉइंट छह मिलियन किमी दूरी है पृथ्वी से सूर्य की। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सूर्य का आकार पृथ्वी से कितने गुना बड़ा है? सूर्य का आकार पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? ऑप्शन ए 124 गुना, ऑप्शन बी 100 गुना, ऑप्शन सी 109 गुना, ऑप्शन डी 115 गुना। फटाफट करें इसका राइट आंसर। सूर्य का आकार पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? ऑप्शन ए 124 गुना, ऑप्शन बी 100 गुना, ऑप्शन सी 109 गुना, ऑप्शन डी 115 गुना। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। और आपका समय सीमा समाप्त होता है अब। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 109 गुना। नासा के अनुसार सूर्य का आकार पृथ्वी से 109 गुना 109.2 गुना बड़ा है। और क्योंकि सूर्य की जो त्रिज्या है वो है छह लाख पंचानवे हजार पाँच सौ आठ, छह लाख पंचानवे हजार पाँच सौ आठ है, जबकि पृथ्वी की त्रिज्या है तिरसठ सौ अठहत्तर। ठीक है, तिरसठ सौ अठहत्तर पृथ्वी की त्रिज्या और सूर्य का है छह लाख पंचानवे हजार पाँच सौ आठ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने अगर पहली बार चैनल पे विजिट किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास शीघ्रता से पहुंच जाए। बीस नंबर प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? Option A Pluto, option B Budh, option C Prithvi, option D Shani. फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? प्लूटो, बुध, पृथ्वी और शनि। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर। बहुत इजी प्रश्न, सबको पता होगा इसका राइट आंसर।
और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बुध। बुध सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है। यह मात्र 88 दिन में 88 दिन में सूर्य का एक चक्कर पूरा कर लेता है। मात्र 88 दिन में एक चक्कर पूरा कर लेता है। और रीजन दूसरा ये भी, एक तो स्पीड ज्यादा है, दूसरा सूर्य के सबसे करीब भी है, सूर्य के सबसे करीब स्थित भी है ये। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है। बहुत ही आसान प्रश्न है। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है। ऑप्शन ए बुध, ऑप्शन बी शुक्र, ऑप्शन सी मंगल, ऑप्शन डी पृथ्वी। फटाफट करें इसका राइट आंसर। सौर मंडल का सर्वाधिक ग्रह कौन है जो सबसे ज्यादा गर्म है? बुध, शुक्र, मंगल या पृथ्वी। फटाफट करें इसका राइट आंसर। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शुक्र। शुक्र सर्वाधिक गर्म है सौर मंडल में, क्योंकि इसका टेम्परेचर चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस है। चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस है शुक्र का टेम्परेचर, इसलिए सर्वाधिक गर्म ग्रह है। बाकी के सभी ग्रहों का टेम्परेचर इससे काफी कम है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बस चार प्रश्न और बचे हैं, फटाफट कर दीजिए राइट आंसर। अगला प्रश्न है, कथन, शुक्र वीनस ग्रह पर मानव जीवन का होना अत्यधिक असंभाव्य है। शुक्र ग्रह पर मानव जीवन का होना अत्यधिक असंभाव्य है, यानी कि नहीं रह सकते मानव। कारण है शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का अत्यधिक उच्च स्तर है। शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का अत्यधिक उच्च स्तर है। कौन सा सही है? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए है ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन बी ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन सी ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन डी ए गलत है परंतु आर सही है। फटाफट करें राइट आंसर 22 नंबर का, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और काफी बार ये पूछा जा चुका है। फटाफट कर दें इसका राइट आंसर, फटाफट कर दीजिए। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। आपके समय सीमा समाप्त, आंसर आ गया A. A is the right. A और आर दोनों सही है, ठीक है। शुक्र, शुक्र ग्रह पर वायुमंडल के प्रमाण उपलब्ध हैं, लेकिन शुक्र के वायुमंडल में मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाया जाता है, मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाया जाता है। इसके अतिरिक्त सूर्य की सतह का ताप काफी ज्यादा है, शुक्र की सतह का ताप काफी ज्यादा है। अभी हमने बताया था चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस, चार सौ चौसठ डिग्री सेल्सियस तापमान है। इस वजह से यहाँ जीवन बिल्कुल भी संभाव्य नहीं है, संभव नहीं है जीवन यहाँ पे। एक तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा है और दूसरा चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस लगभग इसका औसत तापमान है। ठीक है, option A is the right. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पृथ्वी का व्यास है, बहुत ही आसान प्रश्न है, बच्चों वाले प्रश्न है, पांचवी छठवीं क्लास में मिल जाएगा शायद इससे पहले भी। पृथ्वी की व्यास कितना है? ऑप्शन ए आठ हजार किमी, ऑप्शन बी दस लाख किमी, सॉरी एक लाख किमी, ऑप्शन सी बारह हजार आठ सौ किमी, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। फटाफट करें इसका राइट आंसर। पृथ्वी का व्यास कितना है? ऑप्शन ए आठ हजार किमी, ऑप्शन बी एक लाख किमी, ऑप्शन सी बारह हजार आठ सौ किमी, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। देखते हैं कितने लोग सही आंसर करते हैं और फटाफट आंसर कीजिए। अनुराग जी लेट हो रहा है आंसर आपका। और इसका राइट आंसर है option C, option C is the right, बारह हजार आठ सौ, बारह हजार आठ सौ है पृथ्वी की त्रिज्या। और रियल में देखें तो बारह हजार सात सौ छप्पन है, बारह हजार सात सौ छप्पन है, लेकिन अगर बारह हजार आठ सौ है तो लगभग में ये सही है। ठीक है, ये सही आंसर है, बारह हजार सात सौ छप्पन रियल में है, लेकिन बारह हजार आठ सौ इसे हम अमूमन देखते हैं किताबों में। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मात्र दो प्रश्न बचे हुए हैं, फटाफट देख लीजिए फिर जाइए आप जहां भी जाने हो। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि है लगभग, पृथ्वी की भूमध्य रेखा पर परिधि कितनी है? ऑप्शन ए इकतीस हजार किमी, ऑप्शन बी चालीस हजार किमी, ऑप्शन सी पचास हजार किमी, ऑप्शन डी चौसठ हजार किमी। फटाफट करें इसका राइट आंसर। पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि कितनी है? भूमध्य रेखा पर पृथ्वी की परिधि कितनी है? ऑप्शन ए इकतीस हजार किमी, ऑप्शन बी चालीस हजार किमी, ऑप्शन सी पचास हजार किमी, ऑप्शन डी चौसठ हजार किमी। फटाफट करें इसका राइट आंसर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट कर लें। भूमध्य रेखा पर कितनी परिधि है पृथ्वी की? इकतीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार या चौसठ हजार? और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चालीस हजार किमी। पृथ्वी की भूमध्य की परिधि चालीस हजार किमी है। ठीक है, और यह दूरी ये चौबीस घंटे में पूरी कर लेती है पृथ्वी, यह दूरी को ये चौबीस घंटे में पूरा कर लेती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, और जो आखिरी प्रश्न होगा फटाफट आप लोग देख लें फिर चले जाएं।
आखिरी प्रश्न देखते हैं। अपने परिक्रमा पथ पर पृथ्वी लगभग किस माध्यम वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी लगभग किस माध्य वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? यानी पृथ्वी किस वेग से परिक्रमा करती है? ऑप्शन ए 20 किमी प्रति सेकेंड, ऑप्शन बी 30 किमी प्रति सेकेंड, ऑप्शन सी 40 किमी प्रति सेकेंड या फिर ऑप्शन डी 50 किमी प्रति सेकेंड। आखिरी प्रश्न है, फटाफट करें इसका राइट आंसर। अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी लगभग किस माध्यम वेग से, माध्य वेग से सूर्य का चक्कर लगाती है? ऑप्शन ए 20 किमी प्रति सेकेंड, ऑप्शन बी 30 किमी प्रति सेकेंड, ऑप्शन सी 40 किमी प्रति सेकेंड, ऑप्शन डी 50 किमी प्रति सेकेंड। फटाफट कर लें आप लोग राइट आंसर। आखिरी प्रश्न है, आखिरी प्रश्न है, फटाफट कर लें इसका राइट आंसर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और हमेशा वीडियो के अंत तक बने रहें, बीच में छोड़ के कभी भी न जाएं, क्योंकि सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और हमने नाम लेना छोड़ा है ताकि आपका समय बचे। हालांकि हम आपके आंसर को हमेशा देखते हैं लेकिन नाम नहीं लेते, हम आंसर को आपको हमेशा देखते हैं, ठीक है। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 30 किमी प्रति सेकेंड, ठीक है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर 29.8 किमी प्रति सेकेंड, ठीक है, 8 किमी प्रति सेकेंड के वेग से चक्कर लगाती है। और याद रखिएगा यह गति प्रकाश की गति के समान है, लगभग प्रकाश की भी गति यही होती है, इसी के आसपास प्रकाश की गति भी होती है। 29.8 किमी प्रति सेकेंड की गति से पृथ्वी चक्कर लगाती है, ठीक है, सूर्य का, याद रखिएगा। और, और प्रकाश की चाल भी इसके समान ही या लगभग इसके समतुल्य ही है। ये था आखिरी प्रश्न। कल का टॉपिक देखते हैं, फिर सेशन को करते हैं खत्म। प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों में और सब्सक्राइब भी कर दें। कल के लिए प्रश्न, कल का टॉपिक देख लीजिए। कल का टॉपिक होगा मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, चंद्रमा और क्षुद्र ग्रह। यहां से कल पूछे जाएंगे सारे प्रश्न। तो आज आप लोग इस टॉपिक को कर लीजिएगा रिवाइज और कल दीजिएगा शानदार प्रश्नों का शानदार आंसर, ठीक है। इस माने आपका रिवीजन भी हो जाएगा और अगर आप ये लगाएंगे, आप 30 सेकंड में हल करेंगे तो एग्जामिनेशन में कोई भी गलती होने की संभावना शून्य हो जाएगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, टेस्ट सीरीज नहीं लगाते हैं तो गलती होने की संभावना प्रबल होती है, लेकिन आप टेस्ट सीरीज लगाते हैं तो गलती होने की संभावना नगण्य हो जाती है, ठीक है। कल का टॉपिक मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण और चंद्रमा, साथ में क्षुद्र ग्रह, यहाँ से प्रश्न उठाए जाएंगे। और प्लीज हमारे telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिए, टारगेट विद AJAY SIR, ताकि आप प्रश्नों का पीडीएफ पा सकें, ठीक है। और चैनल को टारगेट विद AJAY SIR को सब्सक्राइब करिए, वहां पे मैसेज करिए और पीडीएफ की डिमांड करिए, हम आपको पीडीएफ रिसेंट में सेंड कर देंगे। Thanks for watching, have a good day. हमेशा हमारे साथ बने रहने के लिए thank you so much, love you all, thanks a lot, have a good day again.